नमस्कार. बिबट्या आला म्हणून अशा कितीतरी बातम्या आपण ऐकतोय नाही का? मानव आणि प्राण्याचा संघर्ष नाशिकला सध्या रोजच झुंपलाय. तो खरंच संघर्ष आहे का नाही हे जाणून घेणार आहोत आपण आजच्या मुलाखतीमध्ये. पण बिबट्या हे एकमेवच आहे का या नाशिकची ओळख? या नाशिकची ओळख आहे ती मुळातच इथल्या जैवविविधतेमुळे. इथे असणारा सह्याद्री त्याच्या भोवतानी वावरणारी गोदावरी इथे असणारे अनेक पशु पक्षी इथे असणारे वेगवेगळी फुलं पानं आणि एकंदरीत प्रफुल्लित करणारा आपला निसर्ग. असं म्हणतात की नाशिकची ओळखच त्याचं यू एस पीच आहे त्याचं हवामान. त्याचं हवामान कारण की इथे असणारा वायू इथे असणारा हवा आणि इथे असणारं टेम्परेचर हे एकंदरीतच सगळ्याच नाशिकच्या विविध क्षेत्रांना पूरक असं ठरतं. एकंदरीत आपल्या जगण्यालाच ते पूरक ठरतं. याच नाशिकच्या जैवविविधतेवर आज आपण गप्पा मारणार आहोत नाशिक काल आज आणि उद्यामध्ये. या गप्पा आहेत अर्थातच नाशिकची जैववैविधता. यासाठी बोलणार आहेत या आजच्या सेगमेंटमध्ये नाशिकचे deputy conservator of forest Pankajji Garg. Garg साहेब हे इंडियन फॉरेस्ट सर्व्हिस म्हणून मधून येणारे अधिकारी. तसं तर त्यांनी Indian engineering services Indian civil services अशा अनेक परीक्षा उत्तीर्ण केलेल्या आहेत. पण आवड म्हणून ते एन्व्हायरमेंटकडे वळले आणि निवड केली ती इंडियन फॉरेस्ट सर्व्हिसची. यामध्येच खूप काही काम करायचं आहे असं भरभरून ते बोलतात. त्यांना काम करायचं आहे ते सॉइल अँड मॉइश्चरमध्ये आणि अर्थात नाशिकमध्ये जो सगळ्यात मोठा प्रश्न आपल्याला सध्या भेडसावतोय तो मॅन ॲनिमल कॉन्फ्लिक्टमध्ये. काय म्हणणार आहेत ते आपण बघूयात पण यांना बोलतं करतायत प्रतीक्षा कोठुळे. एक तरुण ऍक्टिव्हिस्ट असंच म्हणेल मी त्यांना ऍक्टिव्हिस्ट इन एन्व्हायरमेंट. बायोडायव्हर्सिटीमध्ये ज्यांनी शिक्षण घेतलंय आणि आवड म्हणून ज्यांनी हा हे काम स्वीकारलंय. Nature conservation society of Nashik यामध्ये त्या कार्यरत आहेत.
नाशिकमध्ये जे काही पर्यावरणासंदर्भात ही सोसायटी काम करते त्याच्यात ते अग्रेसर आहेत. मग ते बोरगडचं संवर्धन असो, बिबट्यांचा वावर असो, पशुगणना असो, पक्षीगणना असो, या सगळ्यामध्ये हिरहिरीने भाग घेणाऱ्या, मुळातच लहानपणापासून निसर्गामध्ये वावरायला ज्यांना आवडतंय आणि आता तेच ध्येय म्हणून काम करतायत अशा प्रतीक्षा कोठुळे. तर ऐकूयात पंकज गर्ग यांची मुलाखत घेतली आहे प्रतीक्षा कोठुळे यांनी.
अ, नमस्कार, मी प्रतीक्षा कोठुळे. अ, मला हे सांगण्यात आनंद होतो की मी आज श्री पंकज गर्ग सरांचा इंटरव्ह्यू देशदूतसाठी घेते आहे. सर हे डेप्युटी कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट आहेत नाशिकच्या वेस्ट डिव्हिजनचे आणि ते एक I F S ऑफिसरसुद्धा आहेत. अ, ते गेल्या दोन तीन वर्षापासून इथे नाशिकमध्ये अ, त्यांनी हा चार्ज घेतलेला आहे आणि काम करतात. तर अ, सर, मी तुम्हाला एक प्रश्न विचारते की तुम्ही I F S तुमची जर्नी जी आहे ती तुम्ही म्हणजे कधीपासून तुम्हाला वाटतं की तुम्ही एक फॉरेस्ट ऑफिसर बनलं पाहिजे आणि त्यासाठी तुम्ही काय ट्रेनिंग घेतली आणि आत्तापर्यंतची जर्नी तुमची कशी राहिली याच्याबद्दल मला ऐकायला आवडेल.
नमस्कार. अ, मैं, मैंने जो ग्रेजुएशन किया है वो N I T Jaipur, National Institute of Technology Jaipur से सिविल इंजीनियरिंग में किया है। उसके बाद आई I T Bombay से मैंने मास्टर्स किया एनवायरनमेंट टेक्नोलॉजी में। उसी तब जब मैं आई I T Bombay में था तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि I should go into government service, because in government service, uh, आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को कनेक्ट कर सकते हैं, उनके लिए कुछ कर सकते हैं। तो तभी से मेरे दिमाग में था, लेकिन मैंने, अ, एम टेक करने के बाद, अ, सिविल सर्विसेज की तैयारी शुरू करी। इसके बाद फॉरेस्ट सर्विस के बारे में ज़्यादा लोगों को पता नहीं है, मुझे भी पता नहीं था। जब तैयारी करी, अ, फॉरेस्ट सर्विस के बारे में सुना, मैंने बोला अच्छा एग्ज़ाम है, इसको देते, क्योंकि इन्वायरमेंट का मेरा बैकग्राउंड था। उसके बाद 2015 में मैंने मेरा सिविल सर्विसेज एग्ज़ाम भी क्लियर किया, इंजीनियरिंग सर्विसेज भी क्लियर किया और फॉरेस्ट सर्विस भी क्लियर किया। लेकिन मेरा इनहेरेंट इंटरेस्ट था फॉरेस्ट सर्विस में, तो मैंने फॉरेस्ट सर्विस ज्वाइन किया। उसके बाद हमारी 2 साल की ट्रेनिंग होती है, अ, I G N F A, Indira Gandhi National Forest Academy Dehradun में। उसके बाद मेरा ज्वाइनिंग फर्स्ट पोस्टिंग मेरा नाशिक मिला। मेरा प्रोबेशन जो काल था, प-, प-, प्रोबेशन काल भी नाशिक में हुआ। उसके बाद मेरे को deputy conservator of forest Maharashtra शासन ने यहीं पे, अ, रेगुलर पोस्टिंग दिया।
राइट सर। सर, मैं जानना चाहूँगी कि as a D C F, deputy conservator of forest, आपका क्या रोल है और आपके अंदर कौन से कौन से तालुकाज आते हैं नासिक के?
Nashik ज़िले में महाराष्ट्र शासन के जो वन विभाग है उसका साढ़े तीन लाख हेक्टेयर ज़मीन वन क्षेत्र है हमारे पास, जिसमें मेरे पास सवा लाख हेक्टेयर है। यहाँ पर दो उप वन संरक्षक जो कि डेप्यूटी कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट बोलते हैं, वो पूर्व और पश्चिम, पूर्व के पास एक लाख पैंतीस हज़ार हेक्टेयर है और पश्चिम के पास एक लाख पच्चीस हज़ार हेक्टेयर। तो मेरे पास एक लाख पच्चीस हज़ार हेक्टेयर है, उसको मैनेज करते हैं। मेरे पास नौ रेंजेस है, वैसे नासिक ज़िले में बीस रेंज है, मेरे पास नौ रेंज है। और उसके अंदर इगतपुरी तालुका, सिन्नर तालुका, पेठ तालुका, त्र्यंबक तालुका, कुछ पार्ट दिंडोरी का, कुछ पार्ट सुरगना का, ये मेरे अंदर आता है ज्यूरिडिक्शन में।
राइट सर सर आपके रोल के बारे में मैं जानना चाहूँगी कि आ, आपकी आ, ये जो तालुकाज आप संभालते हैं तो इसमें बायोडाइवर्सिटी काफ़ी है ये पूरा वेस्ट जो रीजन है ये वेस्टर्न घाट्स में आता है। तो आप मुझे बताइए कि यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी के हिसाब से कितना रिच एरिया है और आपका क्या क्या रोल इसमें है?
जो पश्चिमी घाट है जिसको अपन सह्याद्री बोलते हैं महाराष्ट्र में, इसको यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट बोला है और इसके साथ साथ इसको बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट भी बोला है, जैव विविधता हॉटस्पॉट। हॉटस्पॉट इसलिए बोला है क्योंकि यहाँ पर जैव विविधता की तीव्र गति से हानि हो रही है। यहाँ पर जैव विविधता प्रचुर मात्रा में है, लेकिन उसी के साथ साथ उसकी हानि हो रही है। अभी हम जैसे पेठ तालुका में एक अभियान चला रहे हैं गुलेर सरेंडर करने का, वापस लेने का, क्योंकि गुलेर से बच्चे जो हैं तालुका के ट्राइबल आदिवासी इलाकों के, वो पक्षियों को हानि पहुंचा रहे थे। वो ना समझ के कारण हम उनको जाके घर घर जाके जन जागृति कर रहे हैं और उनसे गुलेर वापस ले रहे हैं बायोडाइवर्सिटी बचाने के लिए। अगर नासिक ज़िले में देखें तो एज़ पर रिकॉर्डेड हमारे पास 86 type of species of trees है। सिर्फ झाड़ जो है वो 86 टाइप से है। 40 तरीके के 40 स्पीशीज़ अपने पास श्रब्स की है, 40 हर्ब्स की है। वाइल्ड लाइफ में हमारे पास 14 तरीके की स्पीशीज़ है जिसमें हम रेगुलरली जो बोलते हैं, हम गैस गैस लगाते हैं। एक अनुमान है कि 70 प्रतिशत जो बिबट है, लेपर्ड है नाश पूरे महाराष्ट्र के, वो नासिक के अंदर है। अभी थोड़े टाइम पहले, एक हफ्ते पहले हमने स्मॉल सिवेट को रेस्क्यू किया है। अ, अगर अ, जो घोरपड़ है जिसको मॉनिटर लिजार्ड बोलते हैं, हत्था जोड़ी जिसका पार्ट है, हत्था जोड़ी हमने वाइल्ड लाइफ क्राइम में पकड़ा है। तो इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कितना बायोडाइवर्सिटी रिच एरिया है अपना Nashik.
राइट सर सर इतना बड़ा एरिया और इतना बायोडाइवर्सिटी रिच ये फॉरेस्ट है या पूरा लैंड है तो चैलेंजेस काफ़ी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट फेस करता होगा इसे प्रोटेक्ट करने के लिए। जैसे आप बता रहे थे कि आपने एक एनिमल जो सिवेट है उसको रेस्क्यू किया, या फिर जो इलीगल स्मगलिंग होता है या वाइल्ड लाइफ क्राइम्स होते हैं, तो कौन से कौन से चैलेंजेस पूरा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट फेस करता है और आप उसे कैसे टैकल करते हैं, स्ट्रैटेजी कैसे अपनाते हैं?
सबसे बड़ा नाशिक में जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से रिलेटेड इशू है वो है मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट। जो मानव वन्यजीव संघर्ष है वो सबसे बड़ा चुनौती है हमारे सामने, अ, क्योंकि वन क्षेत्र धीरे धीरे कम हो रहा है। जो फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट है 2018 की, उसके मुताबिक अपने पास 21 किलोमीटर स्क्वायर, 2100 हेक्टेयर जिसको बोलते हैं, 2100 hectare of dense forest, medium dense and dense forest, वो अपन खो चुके हैं। हमारे पास around 1 lakh hectare of forest cover, tree cover है, जिसमें 3 लाख हेक्टेयर फॉरेस्ट एरिया है और जिसमें 1 लाख फॉरेस्ट कवर है, उसमें 2100 हेक्टेयर हम खो चुके हैं। तो इससे अंदाज़ा लगा सकता है कि फॉरेस्ट कितनी तरीके से कम हो रहा है। अगर फॉरेस्ट कम हो रहा है तो जो वन्य जीव है वो धीरे-धीरे सिटी एरियाज़ में आ रहे हैं, जिसमें सबसे पहला हमारे पास चुनौती है बिबट संघर्ष को रोकने की। जो लेपर्ड है, because हमारे पास बहुत सारा शुगर केन ग्रोथ है, शुगर केन के अंदर ये जो लेपर्ड है वो फॉरेस्ट से आके शुगर केन क्रॉप्स के अंदर रहते हैं। वो कभी-कभी जैसे कटाई होती है, हार्वेस्टिंग होती है शुगर, शुगर केन की, तो उससे बाहर निकल के आते हैं। और पिछले साल में हमारे पास देखा गया है कि 7 या 8 ह्यूमन डेथ हो चुकी है लेपर्ड के। दूसरा इशू हमारे पास जो है कि जो wild animals in difficult situations होते हैं, जैसे कुछ ऑर्फन हो जाते हैं। अभी रिसेंटली हमने एक हाइना कब, जिस, जिसमें this may be first in the country, पहली बार देश में हुआ है कि हाइना कब को उसके मदर से रीयूनाइट किया है। लेपर्ड का हमने बहुत बार किया है, लेकिन इस बार फर्स्ट टाइम हाइना को हमने रीयूनाइट किया है। वाइल्ड लाइफ क्राइम एक बहुत बड़ा ट्रेड है। नाशिक एक ट्रांजिट सेंटर है वाइल्ड लाइफ क्राइम का, क्योंकि मुंबई पास में है, वहाँ से बाहर जाता है वाइल्ड लाइफ, तो एक नाशिक एक ट्रांजिट सेंटर है। It can be source also और एक डेस्टिनेशन भी हो सकती है, लेकिन मेनली ये ट्रांजिट है। प्रोटेक्शन का एक बहुत बड़ा इशू है, क्योंकि गुजरात जो सीमावर्ती जो क्षेत्र है अपना, पेठ तालुका और ये जो त्र्यंबक तालुका, इधर से खैर और साग के पेड़ है, वो गुजरात के अंदर स्मगल होते हैं। हमने अभी रिसेंटली एक मीटिंग करी है गुजरात की बॉर्डर के फ्रंटलाइन स्टाफ से, और हाई लेवल भी मीटिंग हुई है कि कैसे ना कैसे उसका कोऑर्डिनेशन बढ़ाया जाए। हम जॉइंट पेट्रोलिंग कर रहे हैं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट गुजरात का और महाराष्ट्र का साथ में। इसके अलावा हमारे पास चुनौती आती है बायोडाइवर्सिटी रोकने की, बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व करने की। एनक्रोचमेंट एक बहुत बड़ा इशू है जिसको हमें रिमूव करना पड़ता है, जो इलीगल एनक्रोचमेंट है फॉरेस्ट लैंड पे, आ, वो है। माइनिंग एक रिसेंटली एक बर्निंग इशूज़ है माइनिंग का, आ, जो खोद काम उत्खनन जो होता है, कभी-कभी क्या होता है कि फॉरेस्ट से कुछ डिस्टेंस मेंटेन करना होता है, बफर जोन जिसको बोलते हैं 15 मीटर का, लोग उसको क्रॉस करके फॉरेस्ट एरियाज में घुस जाते हैं। तो ये मेन मेन हमारे इश्यूज़ हैं जिस पे हम काम कर रहे हैं।
राइट सर, ये, अ, मैं, मुझे लगता है कि ये काफ़ी चैलेंजिंग है और ये फॉरेस्ट डिपार्टमेंट काफ़ी अच्छे से इसको टैकल करके ये जो इश्यूज़ है उसको कम करने की कोशिश कर रहा है। अ, सर, मैं ये जानना चाहती हूँ कि एक हेलो फॉरेस्ट हेल्पलाइन नंबर चालू किया है, अ, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने, तो इसका यूज़ इन जनरल लोग कैसे कर पाएंगे और उसके बारे में आप थोड़ा बताइए।
अ, 1926 एक कॉमन हेल्पलाइन नंबर है पूरे महाराष्ट्र के लिए। जैसे पुलिस के लिए 100 नंबर अपन डायल करते हैं, ऐसे फॉरेस्ट के लिए 1926 नंबर है, जो कि नागपुर, जो हमारा हेडक्वार्टर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का, वहाँ से ऑपरेट होता है। यहाँ पर वो हेल्पलाइन चालू करने के लिए जो कॉल, अ, ऑपरेटर है, जो कॉल सेंटर ऑपरेटर है, उनको भी ट्रेनिंग दिया गया है कि how you have to deal with जो वाइल्ड लाइफ के इश्यूज़ है, फॉरेस्ट के इश्यूज़ है। तो कोई भी अगर किसी सिटीजन्स को दिखता है कि, अ, कोई इलीगल कटिंग हो रही है, फॉरेस्ट फायर वन वन अगर लगी हुई है, या वाइल्ड लाइफ क्राइम है, वाइल्ड लाइफ रेस्क्यू करना है, मैन एनिमल मानव, अ, वन्यजीव संघर्ष है, तो वो तुरंत 1926 डायल कर सकते हैं। अ, वो सेंट्रल ना-, नागपुर में फ़ोन जाके डायरेक्टली डी सी एफ्स या रेंज लेवल पे रेंजर्स होते हैं, उनको डायरेक्टली कॉल जाता है और वो इमीडिएटली कार्रवाई शुरू करते हैं। इसके अलावा हमने देखा क्या है कि उसमें अगर टाइम लैग होता है तो कभी-कभी होता है कि लाइन बिजी होती है, वर्कलोड ज़्यादा है, तो कभी कॉल नहीं लग पाता है। इसलिए हमने नाशिक ज़िले में प्रत्येक रेंज में भी एक नंबर दे रखा है जो कॉमन नंबर है, जो उसको डायल करके इमीडिएटली रेस्क्यू किया जा सकता है, या फॉरेस्ट फायर हुआ तो फॉरेस्ट को, फायर को बुझाया जा सकता है।
सर, मैंने खुद ये ट्राई किया है और मुझे लगता है कि काफ़ी एफिशिएंटली ये वर्क होता है और, अ, ये सभी लोगों ने इसको यूज़ करना चाहिए जब भी ज़रूरत हो। अ, सर, अभी, अ, एक घटना हुई थी नॉर्थ, अ, ये अपने नागपुर साइड में, अ, तो उसी के बाद विशाखा कमेटी जो है वो स्थापन की है नासिक में। तो, अ, ये वुमेन सेफ्टी और, अ, मैंने अकॉर्डिंग टू my knowledge मुझे ऐसा लगता है कि 50% अराउंड स्टाफ हमारा, अ, वुमेन है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में। तो ये जो कमेटी है उसके पीछे क्या, अ, आइडियोलॉजी क्या है और ये कैसे वर्क होगा और जो नए रिक्रूटमेंट्स होंगे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने, अ, वुमेन के, तो उनके लिए कैसे बेनिफिशियल हो सकता है?
अ, ना हमारे जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उसके अंदर बहुत हद तक, अ, जो महिलाएं काम करती है वो हर प्रत्येक वर्ग में है, हर लेवल पे है। फ-, जैसे हमारा नीचे तबके पे वन मजदूर, वन रक्षक, वनपाल, R F O, range forest officer, A C F, her level पे जो वुमेन है, महिला वर्ग है, वो काम कर रहा है। तो उनकी अलग-अलग तरीके की चुनौतियाँ होती है। जैसे फ्रंटलाइन स्टाफ की अलग चुनौती है, जो रेंजर है उनकी अलग चुनौती है। तो उसको ध्यान में रखते हुए जो सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस है विशाखा कमेटी कॉन्स्टिट्यूट करने के लिए, तो हमने ये स्थापित करी है, जिसकी हर महीने में तीसरे आठवड़े में, हर तीसरे हफ्ते में मीटिंग होती है। उसमें चर्चा की जाती है कि क्या-क्या इश्यूज़ है वुमेन के, जैसे अभी ना, ना पाहिने में एक वन वनवा लगी थी, उसके अंदर जो वुमेन थी उसको शी जो अकेले ही खुद को उसको फायर को बुझाना पड़ा था, तो उसके चैलेंजेस मीटिंग में डिस्कस हुए कि घर पे अगर मान लो उसको देखभाल करने के लिए बच्चा है तो उसको कैसे छोड़ के वो रात बिरात जाना है, उसकी सेफ्टी का इश्यूज़ ये डिस्कस हुआ। पिछले जो हमारे चेक नाके होते हैं उसके अंदर अकेले जो है वुमेन गार्ड को नहीं छोड़ा जाए, उसके साथ कोई और लेडी गार्ड भी होनी चाहिए। तो ये सारे इश्यूज़ जो हैं वो डिस्कस होते हैं, डिस्कस होकर उसका समाधान निकाला जाता है। ऐसा चर्चा में आया कि जो हमारी नर्सरीज़ है उसमें प्रॉपर टॉयलेट्स नहीं है, तो अभी हमने निश्चय ये किया है, रेजोल्यूशन लिया है कि हम विद इन टू मंथ्स हम हर नर्सरी में टॉयलेट्स बनाएंगे, हर ऑफिसेस में टॉयलेट्स होंगे अ, महिलाओं के लिए।
राइट सर, मुझे ऐसा लगता है कि इससे नए जो महिला है उनको एनकरेजमेंट मिलेगा और एज वेल अगर उनको फॉरेस्ट सर्विस ज्वाइन करनी है तो ये चीज़ें वो डेफिनेटली सोचेगी और I think एक कंफर्टेबल वो महसूस कर पाएगी।
यस।
सर, अ, अभी मुझे ऐसा लगता है, या आप, मैं आपका भी ओपिनियन जानना चाहती हूँ कि अभी एक न्यू इमर्जिंग थ्रेट है वाइल्ड लाइफ के लिए, रोड किल्स। तो अ, आपको क्या लगता है कि अ, जो अभी जो हैबिटेट्स कम होते जा रहे हैं और हम रोड्स सिटी को विलेजेस में कनेक्ट कर रहे हैं, तो इससे एक हैबिटेट के यहाँ से वो रोड गुजरता है, तो रोड किल्स की जो समस्या है वो बढ़ गई है, तो इसको टैकल कैसे कर रहा है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट और इन जनरल सिटीज़न के लिए भी आपको क्या मैसेज देना है?
रोड किल आपने सही कहा, रोड किल एक इमरजेंट प्रॉब्लम है क्योंकि रोड कनेक्टिविटी बढ़ रही है, इसके साथ साथ जो, जो हमारा फॉरेस्ट का हैबिटेट है वो फ्रेगमेंट हो रहा है। इसके लिए जो वन विभाग कर रहा है, अभी देखिए तो महाराष्ट्र के अंदर 170 लेपर्ड डेथ हुई, 170 लेपर्ड डेथ रोड किल से जनरली हुई है, उसमें 70% नाशिक से हैं। और नाशिक में जो, जो हाईवे पास होते हैं उसके अंदर लेपर्ड किल होता है, जो स्नेक है स्नेक डेथ होती है, हाइना किल होता है। इसके लिए फॉरेस्ट डिपार्टमेंट पुलिस के साथ मिलके, क्योंकि कुछ कुछ ब्लाइंड स्पॉट्स होते हैं, कुछ स्पॉट्स होते हैं जहीं जहाँ पे ये किल ज़्यादा होते हैं, अ, उन किल्स को, उन स्पॉट्स को आइडेंटिफाई कर रहा है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कि कौन-कौन सी जगह है और क्या वजह है। क्योंकि बहुत बार क्या होता है, जैसे होटल्स, रोड साइड होटल्स है, वो अपना वेस्ट को प्रॉपरली मैनेज नहीं करते, वो रोड के, वो होटल के पास में फेंक देते हैं, वो फिर अट्रैक्ट करता है डॉग्स को, डॉग्स से जो है अपना लेपर्ड अट्रैक्ट होता है और वो रोड किल में डेथ हो जाती है। इसके लिए हम स्पॉट्स आइडेंटिफाई कर रहे हैं, वहाँ पे रम्बलर्स लगा रहे हैं, वहाँ पे स्पीड ब्रेकर्स लगा रहे हैं, वहाँ पे होटल्स को फॉर पुलिस डिपार्टमेंट और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट दोनों मिलकर नोटिस दे रहा है कि आप इसको बंद करना पड़ेगा, वरना आपके ऊपर कार्रवाई की जाएगी, आपका लाइसेंस बंद कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से एक्शन ले रहे हैं हम।
राइट सर, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है और I think ये जो मेजर्स लिए जा रहे हैं वो बेनिफिशियल होंगे। सर, uh, मैंने अभी सुना एक न्यूज़ में आया था कि अभी एक रेस्क्यू सेंटर नासिक में ओपन uh, किया जाएगा जिसमें जो भी इंजर्ड एनिमल्स है उसको वहाँ पे ट्रीट करके फिर रिलीज़ किया जाएगा, तो उसके बारे में अभी करंट क्या स्टेटस है?
Nashik में एक बहुत अच्छी एक इनिशिएटिव लिया गया है रेस्क्यू सेंटर खोलने के लिए, क्योंकि हर साल हर बार क्या होता था कि लेपर्ड को अगर हमने अगर रेस्क्यू किया है, रेस्क्यू के बाद उसको बोरीवली भेजना पड़ता था या पुणे भेजना पड़ता था, नासिक में कोई सुविधा नहीं थी। तो इस बार हमने जो जिला वार्षिक योजना है उसके अंदर हमने अप्रूव कराया है रेस्क्यू सेंटर, जिसको हम ट्रांजिट ट्रीटमेंट सेंटर बोलते हैं। ये पाँच करोड़ की निधि हमें मिली है, उसके अंदर हमने पीडब्ल्यूडी को निधि भी सादर की है कि इससे जल्द से जल्द रेस्क्यू सेंटर बनाएंगे। उसके अंदर हमने टाइगर का भी उसमें के एनक्लोजर्स है, लेपर्ड के एनक्लोजर्स है, जैकॉल, रेप्टाइल्स, बर्ड्स के लिए फ्लाइंग टेस्टिंग यूनिट, सब कुछ हमने सुसज्ज रेस्क्यू सेंटर हमने प्लान बनाया उसका। पीडब्ल्यूडी को वो निधि देके पीडब्ल्यूडी ने उसको टेंडर प्रोसेस कर दिया है। टेंडर प्रोसेस करके विद इन पंद्रह बीस दिन में उसका भूमि पूजन होके और ऐसा बोला गया है कि बारह महीने में वो हमारे पास रेस्क्यू सेंटर तैयार हो जाएगा।
तो ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है और I am sure कि अभी फ्यूचर जो वाइल्ड लाइफ का है वो ब्राइट है। सर, एक लास्ट ही मैं आपको पूछना चाहूँगी, नहीं आप, आपका एक मैसेज लेना चाहूँगी कि आप इन जनरल नासिक के सिटीजन्स को क्या बोलना चाहेंगे और जो एन जी ओज़ है या जो वाइल्ड लाइफ के लिए काम करते हैं उनके लिए कोई मैसेज है आपके लिए आपसे?
आ, मैं यही कहना चाहूँगा कि हम नासिक के लिए जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है हमेशा तैयार है नासिक के लोगों के लिए, और नासिक के लोगों का भी बहुत सपोर्ट है हमारे को। कोई भी इनिशिएटिव हम लेते हो बढ़ चढ़ के लोग हमारे उस इनिशिएटिव में भाग लेते हैं। जैसे तालुका लेवल पे मैंने बताया पेठ में हमने गुलेर सरेंडर करने का जो प्रोग्राम बनाया है, उसके अंदर बच्चों ने आके 700 से ज़्यादा गुलेर हमको दिए, और हर जो मीटिंग्स होती है उसमें कम से कम जो है सौ बच्चे उनको मैसेज पहुंचता है। तो हमारे पास हज़ारों में बच्चों तक मैसेज पहुंचा है और वो खुद गुलेर अपनी वापस कर रहे हैं। गुलेल हम सिटी फॉरेस्ट नगर वन करके एक प्रस्ताव हमने बनाया है, जो हम कंपनीज, बड़ी-बड़ी कंपनीज को मिलकर एक पब्लिक पार्टिसिपेशन से एक शहर के अंदर नगर वन तैयार करेंगे, जो कि सौ हेक्टेयर से ज़्यादा का होगा।
Nashik के लोगों को एक मैसेज मेरा ये है कि आप नेचर को मत बदलिए, आप अपने को आपको बदलिए, क्योंकि ग्रीनर लाइफस्टाइल एक जो कंसेप्ट है उसको अपनाने की ज़रूरत है। ऑलरेडी लोग ग्रीनर लाइफस्टाइल को है, लेकिन और ग्रीनर, लोकल, ईट लोकल, जैसे लोग अब कैलकुलेट नहीं करते, लेकिन there is a concept of food mile कि आपका जो खाना है वो कितनी दूर ट्रेवल करके आया है। तो एग्जॉटिक आइटम खाने की बजाय आप कश्मीर का जो जो एप्पल है उसे खाने के बजाय लोकल फ्रूट्स खाइए जो कम डिस्टेंस ट्रैवल किया हुआ है, उससे आपका कार्बन फुटप्रिंट कम होगा। प्लास्टिक वेस्ट को कम करने की ज़रूरत है। प्लास्टिक के और दूसरे जैसे बैम्बू एक बहुत बड़ा पर्याय है प्लास्टिक के उसका, तो बैम्बू को यूज़ करिए और नए नए तरीके से। और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के साथ आप आ, लोग फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को नेगेटिव थोड़ा उससे देखते हैं कि it's a like no department, it says no to everything, but ऐसा नहीं है। हम बहुत अच्छे इनिशिएटिव्स लेते हैं और हम पब्लिक के साथ ही मिलकर काम करते हैं। वाइल्ड लाइफ एंथुजियास्ट है, आ, वो हमारे से रेगुलर टच में रहते हैं। आ, कोई भी एनिमल रेस्क्यू करना हो हम उन्हीं को बोलते हैं, वो हमारी मदद, आ, उनकी मदद से हम वाइल्ड लाइफ रेस्क्यू करते हैं। वन नाइन टू सिक्स पे आप कॉल करिए, कोई भी आपको एनक्रोचमेंट दिखता है, फॉरेस्ट फायर दिखता है, या फिर आपको वाइल्ड लाइफ रेस्क्यू के लिए बोलना है तो आप उस पर कॉल करें। जो हमारे जो इनिशिएटिव्स होते हैं हम पेपर में भी पब्लिश करते हैं। अभी जैसे इंडियन बायोडाइवर्सिटी अवार्ड्स है, जैव विविधता के ऊपर अवार्ड्स है, उसके में पार्टिसिपेट करिए। तो इस तरीके से आप फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की हेल्प कर सकते हैं और इन जनरल आप नेचर कंजर्वेशन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं।
Right sir, thank you so much ये जो पूरे इंसाइट्स आपने दिए, मुझे लगता है कि वाइल्ड लाइफ का जो फ्यूचर है वो ब्राइट है और along with the forest department हमें आगे बढ़ना है और डेफिनेटली uh, uh, जो अभी का जो स्टाफ है वो काफ़ी फ्रेंडली है। मैंने खुद ये uh, मतलब महसूस किया है क्योंकि कभी भी कोई हेल्प हो या डिफ़िकल्टी हो तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हमेशा हेल्प करता है और नासिक ये काफ़ी बायोडाइवर्स रीजन है और ये पूरी तरह से मतलब जो भी उसके थ्रेट्स है वो कम होने में I think सब लोग मिलके अगर काम करेंगे तो ये डेफिनेटली एक अच्छा it will be a good thing for Nashik wildlife. Yes sir, एक क्वेश्चन है कि आप अभी uh, तीन साल से नासिक में ऑन ड्यूटी है, तो uh, आपके आने के पहले या फिर आप जब इनिशियली ज्वाइन हुए थे और अभी तीन सालों में और आगे जो भी फ्यूचर में आप प्लान कर रहे हैं या फिर पूरा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट प्लान कर रहा है तो उसके बारे में हमें कुछ बताइए।
Nashik को जो देखते हैं, जो इसका नाम है नासिका, वो रामायण जो पौराणिक कथाएं हैं उनसे इससे संबंधित है। बहुत सारे यहाँ पर देखें तो बहुत सारे गढ़ किले हैं, वो बताता है, इसकी हिस्ट्री बताता है कितना रिच इसका कल्चरली ये कितना रिच एरिया रहा है, हिस्टोरिकली ये ऐतिहासिक जगह रही है, कल्चरली ये बहुत रिच जगह है। ये यहाँ पर क्षेत्र में 2300 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश होती है। पश्चिमी घाट का ये हब है, पश्चिमी घाट का। यहाँ जैव विविधता बहुत प्रचुर मात्रा में है। लेकिन जो देखा गया अभी तक कि नासिक में इतना सारे घने टीक के वन थे, जो पेठ तालुका है, त्र्यंबक तालुका है, वहाँ खैर और पेठ के जो टीक के घने वन होते थे। आजकल मैं देखता हूँ, जो मैंने किताबों में पढ़ा और आज मैं देखता हूँ, तो वो टीक के कम वृक्ष जो है, झाड़ है, वो कम होते जा रहे हैं। जो खैर के झाड़ है वो कम होते जा रहे हैं। मैंने पहले बताया इक्कीस इक्कीस सौ हेक्टेयर वन क्षेत्र अपना चले गया है, फॉरेस्ट जो ट्री कवर था वो चले गया है। तो ये एक एक अपने सामने एक चुनौती है सबके सामने कि कैसे इसको वापस लाया जाए। नासिक में जहाँ तेईस सौ एम एम बारिश होती है, वहाँ पे पीने को पानी नहीं है, गर्मियों में दुष्काल है उधर, वहाँ लोगों को खेती के लिए पानी नहीं है। तो एक बड़ा सवाल है कि कैसे हम आगे सर्वाइव करेंगे। इसके लिए हम जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कर रहा है जिला परिषद के साथ, हम एक मॉडल विजिट विलेज आदर्श ग्राम हम बना रहे हैं। आदर्श ग्राम में क्या होगा कि उसमें वाटर सेल्फ सफिशिएंसी की हम अचीव करना चाहते हैं, जल मृदा संधारण करके हम वाटर सेल्फ सफिशिएंसी उस हर गांव, प्रत्येक गांव को बनाएंगे। क्योंकि अभी तक फॉरेस्ट डिपार्टमेंट अलग काम कर रहा है, जिला परिषद अलग काम कर रहा है, एनजीओ अलग काम कर रही है, सबका मोटिव एक है। हम चाह रहे हैं वो सब साथ में आए, साथ में आके एक गांव, प्रत्येक रेंज जो हमारी होती है, प्रत्येक तालुका लेवल पे एक एक या दो दो गांव ले और उसको पूरा आदर्श बनाए, जिसमें ना बेरोजगारी हो, वहाँ जल मृदा संधारण हो, वृक्ष लागवड हो, वहाँ पे जो ज़मीन है वो सुपीक हो, फर्टाइल लैंड हो। इस तरीके से हम काम कर रहे हैं। और आगे भी मैं देखता हूँ, जैसे यहाँ पर कुछ कुछ ऐसे प्रयत्न हुए हैं कि यहाँ की टोपोग्राफी को चेंज करने के लिए, जैसे खोद काम का विषय आया था, त्र्यंबक ता, तालुका में खोद काम हुआ था। तो ये इससे क्या होता है कि परमानेंट वो लॉस हो जाता है, परमानेंट लॉस हो गया उसकी टोपोग्राफी का, क्योंकि नेचर ने वो चीज़ बनाया है, कुछ उसका इम्पोर्टेंस होगा। कुछ लोग ऐसा भी नज़र आया है कि कुछ लोग वाइल्ड लाइफ को घर के अंदर रखते हैं, जैसे हमें घोरपड़ का केस मिलता है, कैमेलियन का, ये सब लोग घर पे रखते हैं। उनको नासिक के लोगों को भी ये समझने की ज़रूरत है कि Biodiversity का रोल जो है वो फॉरेस्ट के अंदर है।
ये जो आप वाइल्ड लाइफ को घर में रख रहे हो किसी ना किसी का भक्ष्य है। कोई कोई बहुत सारे बर्ड्स को घर में रखते हैं, जैसे पैरट हो गया, पैरट जो पैराकीट है, रोजरिंग पैराकीट, उसको लोग घर में रखते हैं, वो किसी ना किसी का भक्ष्य है या फूड चेन में उसका एक रोल है। तो उसको आप सबसे विनती भी है कि ऐसे जो वाइल्ड लाइफ की चीज़ें केसेस हैं उनको वाइल्ड लाइफ अगर आपके पास है तो हमारे नोटिस में लेके आएँ, उसको हमें सरेंडर करें, हम उनको फॉरेस्ट में जाके रिलीज़ करेंगे, जिससे उनका रोल जो है फॉरेस्ट के अंदर वो सुधरेगा। आगे मैं ये देखता हूँ नासिक के जो जो नागरिक है बहुत ही अवेयर है फॉरेस्ट के बारे में। फॉरेस्ट के साथ हम इको टूरिज़्म के ऊपर बहुत ध्यान देना चाहते हैं। निसर्ग पर्यटन एक मेरा जो फ्यूचर में आइडिया है, निसर्ग पर्यटन को जितना बढ़ावा दिया जाए हमको देना चाहिए। निसर्ग पर्यटन से हमको एक तरफ जो लाइवलीहुड, जो ट्राइबल, जो आदिवासी भाग में जो लाइवलीहुड का सवाल है वो मिटेगा, क्योंकि अपने जो आदिवासी जो यूथ है, किशोर वर्ग है, उनको जैसे होटल मैनेजमेंट का कोर्स करवा के गाइड बन सकते हैं, वो होटल को मैनेज कर सकते हैं, रिसोर्ट को मैनेज कर सकते हैं। और निसर्ग पर्यटन से नासिक में रेवेन्यू जनरेट होगा। फॉरेस्ट का, फॉरेस्ट को कंजर्व करने का सबसे बड़ा जो तरीका है वो फॉरेस्ट की वैल्यू को समझना है। आजकल झाड़ की वैल्यू कोरोना काल ने हमको ऑक्सीजन की कमी में समझा दी है कि एक झाड़ की क्या वैल्यू है, लेकिन पूरे तरीके से फॉरेस्ट की वैल्यू नहीं समझ में आएगी। कितने लीटर वो पानी आपको शुद्ध करके देता है, कितने लीटर वो हवा आपको शुद्ध करके देता है, कितने आपको नॉन टिम्बर फॉरेस्ट प्रोड्यूस जिसको बोलते हैं, जैसे महुआ के फ्लावर है, हिरडा है, बहेड़ा है, वो आपको मिलता है। वो चीज़ फ्री ऑफ कॉस्ट है, लेकिन किसी ना किसी तरीके से उसको क्वांटिफाई करना चाहिए, उसको कितना मॉनेटरी टर्म्स में, पैसों के तुलना में कितना वैल्यू हमको मिल रहा है। अगर वो हो गया तो कंजर्वेशन करने में बहुत आसानी होगी। जो लोग वृक्ष तोड़ रहे हैं उनको एहसास होना ज़रूरी है कि उसका वैल्यू कितना है, उसका कीमत कितना है, मूल्य कितना है।
Right sir, thank you so much.
Thank you.